भोशपूरी विकास मंच गोरकपूर के तत्वाधान में रवीवार को भासा भवन इंद्रानगर में लोक साहित के छेतर में किये गए आफदानों के आलोक में दीन द्यालुपाध्याय गोरकपूर विश्विद्यालाय के हिंदी विभाग के कृतकार आचारे डॉक्टर राम दरसराय को लोक रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया उप्यक्त सम्मान भोशपूरी के वरिष्ट साहितिकार और मंच के अध्यच रविंद शिर्वास्तो जुगानी ने अपने हाथों से प्रदान किया सम्मान समारों में मंच के अध्यच रविन्र शिर्वास्तो उर्फ जुगानी भाई ने प्रोफेसर रांदरसराय को मालयार पढ़ कर अंगवस्त्र और सम्मान पत्र दे कर सम्मानित किया इस उसर पर मंच की अध्यत जुगानी भाई ने कहा कि सम्मान को सम्मान प्रदान करना समाज का करता वे है जो समाज इस पर करा उतरता है वा आदर्नी हो जाता है किसी भी व्यक्ति की पहचान उसके क्रितित्व से होती है प्रोफेसर राय का भोशपूरी भासा साहित के लिए अमूल योगदान प्रसंसरिये एवं अस्तोत्त्य है लगभक 40 भोशपूरी ग्रंथों की भोशपूरी में भूमिका लिख कर एवं भोशपूरी कविकविता ना नाटी ने हमें गढ़ा है इसी की गोद में खेल कूत कर हम बड़े हुए हैं हमारी संस्कृति और संस्कार इसी में जीवन्ध है भोशपूरी हमारी जीवन्धारा है इसका सर्रक्षण और संवर्धन से हम जीवन्धारा को प्रवाहमान रखते हैं भोशपूरी की सेवा कर ह अपनी महती भूमिका का निर्वान करे और मातर भाशा भोशपूरी किर्प्रती अपनी कृतक किता ग्यापित करे इस संबंध में गोरकपूर नियूस से बात करते हुए गोरकपूर विश्विद्याले के हिंदी विभाग के सेवा निवरित्र आचारे डॉक्टर रान दरसरा और रविन श्रवास्तो उर्फ जुगानी भाई ने कहा प्रफेसर राम दरसराय विश्विद्याले के हिंदी विभाग से मैंने अभी वर्स भर पहले अवकास प्राप्त किया है और अब स्वाधीन होकर लेखन का कारिय करता हूँ और रचनात्म को जितने भी तरह के उद्यम हो सकते हैं उस दिशा में दो कदम आगे चलने का मैं प्रयास करता हूँ लोकरत्न सम्मान मुझे आज मिला है भोजपुरी विकास मंच के द्वारा भोजपुरी विकास मंच के अध्यक्ष भोजपुरी के यसस्वी हस्ताक्षर डॉक्टर रविंद स्रवास्तो जुगानी जी है उनकी संस्था ने मुझे यह सम्मान दिया है प्रसंदता हो रही है मुझे और इस बात को लेकर मिसेश प्रसंदता हो रही है कि भोजपुरी की और भोजपुरी संस्थाओं ने ध्यान देना शुरू किया है अब निश्चित ही निकट भविस्य में ऐसी संस्थाओं के योगदान से, सहयोग से, जुगानी भाई जैसे यसस्वी भोजपुरी साहित्यकारों के प्रयास से भोजपुरी को सम्मिधान की आठवी अनसूची में स्थान मिलेगा, स्थान तो और पहले मिल जाना चाहिए था लेकिन राजनीत के इलाके में जाकर यह विश्य रुक जाता है, अटक जाता है, अब साहित्यकार जगें हैं इस खेत्र में, भोजपुरी के साहित्यकार, विश्विद्यालेई और महाविद्यालेई के प्राध्यापक और तमाम स्वेंग सेवी साहित्यकार संगठन इस दि भोजपूरी को आठमी अनसूची में स्थान प्राप्त हो जाएगा। लोगों को आगे बढ़ाना भोजपूरी को केंद्र में रख करके सोथ कराना ये बहुत रेयर चीज है बहुत ही कम लोगों के अंदर अपने भासा अपने माटीक पती लगाओ होता है आप भी जानते हैं कि संसार की सबसे बड़ी बोली भोजपूरी है ये लिंगिस्टिक सर् जादे और विकसित लोग पीछे लोग मैं और सब्सक्राइब पता रहा हूं इसी भोजपूरी शेतर के लोग है कारण क्या है कि भाशा और भोजण का सवाल एक दूसरे से जुड़ा हुआ सवाल है हमारे पास एक हजार समस्याइं होंगे लेकिन हम उनको ब्यक्त करने के ल हमारी बात करने कैसी हो पाएगी इसलिए हमेशा जिसने भी धंग से शासं करना चाहा है लोगों पर इस यद्वा पर आख्रमकि है उसकी जवान बेश्ट करके दूसरी यात्रा करती रहती है हमेशा देखे होंगे कि लोकग्यता अपने ढंक से बिना किसी सरकारी इमदाद के सरकारी मदद के अपने ढंक से चलती चली आ रही है लेकिन उसी के कंदे पर जब जब सासन बदलता है तो अपनी भाषाएं वो बदलता चला जाता है संस्क्रित कभी था, संस्क्रित के बार में फार्सी हुआ फार्सी के बार में उर्दू आया, उर्दू के बार में देखा अंग्रेजी आई लेकिन राज भाषा बदलती रही लोक भाषा जहां थी वहीं कि वहीं रह गई ये सबसे वड़ी खूबी है और इसी के बल पर ये अभी तक टिकी हुई है इस धारा के इन धाराओं की विप्रीज तहरने वारा गर कोई है तो उसको निश्चरी सम्मानित होना चाहिए उसको सम्मान दिया जाना चाहिए उसी क् ये समस्था ये काम कर पड़ी है